नमस्कार, आप देख रहे हैं TARGET with Alok online institute. मैं हूँ विवेक मिश्र। 8 PM news bulletin के साप्ताहिक करंट अफेयर्स में आपका स्वागत है। अपने इस खास सेशन में हम बीते सप्ताह की उन तमाम खबरों पर नजर डालते हैं जो आपके परीक्षाओं के लिहाज से बेहद महत्वपूर्ण साबित हो सकती हैं। तो चलिए आज की बड़ी खबरों के साथ आज के बुलेटिन की शुरुआत करते हैं। कल यानी 15 अगस्त को हर साल की भांति परंपरागत तरीके से प्रधानमंत्री ने लाल किले पर तिरंगा फहराया और लाल किले की प्राचीर से राष्ट्र को संबोधित भी किया। कोरोना काल में इस बार स्वतंत्रता दिवस कुछ अलग तरीके से मनाया गया। स्वतंत्रता दिवस के इस मौके पर स्कूली बच्चों की अनुपस्थिति पर प्रधानमंत्री ने दुख व्यक्त किया। इस अवसर पर प्रधानमंत्री ने सबसे पहले राजघाट पहुंचकर राष्ट्रपिता महात्मा गांधी की समाधि पर श्रद्धा सुमन अर्पित किए। प्रधानमंत्री ने अपने संबोधन में आत्मनिर्भर भारत पर जोर देते हुए बीते साल की तमाम उपलब्धियों को गिनाया। कोरोना के असाधारण समय का जिक्र करते हुए प्रधानमंत्री ने उन सभी डॉक्टर्स, पैरामेडिकल स्टाफ, एम्बुलेंस कर्मी, सफाई कर्मी, पुलिसकर्मी और अन्य सभी सहयोगियों का शुक्रिया अदा किया जो सेवा परमो धर्म की भावना से चौबीसों घंटे लगातार काम कर रहे हैं। इस मौके पर प्रधानमंत्री ने कृषि व्यवस्था में हुई प्रगति, स्वास्थ्य सुविधाओं में सुधार का जिक्र करते हुए मेक इन इंडिया की चर्चा की और कहा कि हमें अब मेक फॉर वर्ल्ड के मंत्र के साथ आगे बढ़ना है। उन्होंने आगे कहा कि आत्मनिर्भर भारत के निर्माण में, नए भारत के निर्माण में, समृद्ध और खुशहाल भारत के निर्माण में देशव्यापी शिक्षा का बहुत बड़ा महत्व है। इसी सोच के साथ देश को एक नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति मिली है। उन्होंने ऑप्टिकल फाइबर केबल की चर्चा करते हुए कहा कि साल 2014 से पहले देश की सिर्फ पाँच दर्जन पंचायतें ही ऑप्टिकल फाइबर से जुड़ी थी। बीते पाँच सालों में डेढ़ लाख ग्राम पंचायतों को ऑप्टिकल फाइबर से जोड़ा गया। पीएम ने कहा कि देश की संप्रभुता हमारे लिए सर्वोच्च है और यह उदाहरण हमारे जवानों ने लद्दाख में दे दिया है। इस बार प्रधानमंत्री ने छियासी मिनट तक देश को संबोधित किया। इसके पहले 2016 में छियानवे मिनट और 2019 में तिरानवे मिनट तक देश को संबोधित किए थे। इसके पहले स्वतंत्रता दिवस की पूर्व संध्या पर महामहिम राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने देश को संबोधित किया था। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 8 अगस्त को राजघाट के समीप स्थित राष्ट्रीय स्वच्छता केंद्र का उद्घाटन किया।
राजघाट राष्ट्रपिता महात्मा गांधी की समाधि स्थल है। महात्मा गांधी को समर्पित किए गए इस केंद्र में देशवासियों को स्वच्छ भारत मिशन की सफलता और स्वच्छता के फायदे के बारे में बताया जाएगा। इस मौके पर पीएम मोदी ने बच्चों के साथ संवाद भी किया। गौरतलब है कि राष्ट्रपिता को समर्पित राष्ट्रीय स्वच्छता केंद्र की प्रधानमंत्री ने सबसे पहले 10 अप्रैल 2017 को गांधी जी के चंपारण सत्याग्रह के सौवें वर्ष पूरे होने के मौके पर किया था। यह स्वच्छ भारत मिशन पर एक इंटरैक्टिव अनुभव केंद्र होगा। संशोधित उत्तराधिकार अधिनियम का हवाला देते हुए सर्वोच्च न्यायालय ने कहा है कि एक बेटी संपत्ति की बराबर हकदार है। शीर्ष अदालत ने आदेश देते हुए कहा कि भले ही हिंदू उत्तराधिकार संशोधन अधिनियम 2005 लागू होने से पहले किसी की मृत्यु हो गई हो तो उनकी बेटियों का भी पैतृक संपत्ति पर हक होगा। सर्वोच्च न्यायालय की तीन जजों वाली बेंच ने 11 अगस्त को इस बात पर सुनवाई किया है कि क्या हिंदू उत्तराधिकार संशोधन अधिनियम 2005 का पूर्वव्यापी प्रभाव होगा या नहीं। न्यायमूर्ति अरुण मिश्र ने कहा कि बेटियों को भी बेटों की ही तरह पिता की संपत्ति में हक मिलना चाहिए। बेटी अपने पिता की संपत्ति में बराबर की हकदार बनी रहती है, भले उसके पिता जीवित हों या नहीं। कोर्ट ने आगे कहा कि अधिनियम में संशोधन का असली मकसद बेटियों को बराबरी देना था। शीर्ष अदालत ने साफ तौर पर कहा कि यदि पिता की मौत अधिनियम के लागू होने से पहले हो गई है तो भी बेटी को उसकी पैतृक संपत्ति में बराबर की हिस्सेदारी मिलेगी। कोर्ट के फैसले से साफ है कि 9 सितंबर 2005 से पहले और बाद से बेटियों के हिंदू अविभाजित परिवार में हिस्सा बरकरार रहेगा। गौरतलब है कि साल 2005 में कानून बना था कि किसी भी परिस्थिति में बेटा और बेटी का पिता की संपत्ति में बराबर का हिस्सा होगा। हिंदू उत्तराधिकार अधिनियम 1965 में 9 सितंबर 2005 को संशोधन किया गया। इस साल नवंबर में होने वाले अमेरिकी राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति पद के चुनाव में भारतीय मूल की कमला हैरिस भी मैदान में हो सकती हैं। कमला हैरिस भारतीय मूल की अमेरिकी नागरिक हैं। मीडिया खबरों के मुताबिक राष्ट्रपति पद के उम्मीदवार जो बिडेन के हाथों में संभावित उम्मीदवारों की लिस्ट देखी गई, जिसमें पहला नाम कमला हैरिस का ही था। अमेरिकी उपराष्ट्रपति चुनाव में अब ऐसी खबरें चल रही हैं कि अमेरिकी चुनाव में डेमोक्रेटिक पार्टी भारतीय मूल की कमला हैरिस को उपराष्ट्रपति पद का उम्मीदवार घोषित कर सकती है। फिलहाल अमेरिका में भारतवंशियों का रुख ट्रंप की ओर माना जा रहा है, लेकिन कमला हैरिस की उम्मीदवारी इस पूरे समीकरण को बदलती नजर आ रही है। तीन नवंबर को होने वाले अमेरिकी चुनाव में वर्तमान राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने वर्तमान उपराष्ट्रपति माइक पेंस को ही इस बार भी उपराष्ट्रपति पद के लिए उम्मीदवार बनाया है।
ऐसे में रिपब्लिकन पार्टी के दोनों उम्मीदवार चुनावी मैदान में हैं, जबकि डेमोक्रेटिक पार्टी ने अभी भी उपराष्ट्रपति पद की उम्मीदवारी पर कंफ्यूज नजर आ रही है। डेमोक्रेटिक पार्टी की इस उलझन को लेकर डोनाल्ड ट्रंप, जो बिडेन और डेमोक्रेट्स को निशाना बना रहे हैं। कमला की भारतीय छवि और महिलाओं के अधिकारों की लड़ाई उनको एक मजबूत नेता के रूप में पेश करती है। सऊदी अरब ने हाल ही में पाकिस्तान के लिए तेल आपूर्ति और कर्ज बंद करके बहुत बड़ा झटका दिया है। कहा जा रहा है कि दोनों देशों के बीच दशकों पुरानी दोस्ती खत्म हो गई। सऊदी अरब ने यह कदम पाकिस्तान के विदेश मंत्री शाह महमूद कुरैशी के द्वारा कश्मीर मुद्दे पर भारत विरोधी रवैया न अपनाने के लिए सऊदी अरब के नेतृत्व वाले इस्लामिक सहयोग संगठन को जारी की गई चेतावनी के जवाब में उठाया है। दरअसल कथित तौर पर इस्लामिक सहयोग संगठन को विदेश मंत्रियों की परिषद की बैठक बुलाने को कहा था। बाद में कुरैशी ने चेतावनी भरे लहजे में कहा कि अगर यह बैठक नहीं बुलाई गई तो वह पाकिस्तानी प्रधानमंत्री से उन इस्लामिक देशों की बैठक बुलाने के लिए कहने को मजबूर हो जाएँगे जो कश्मीर मुद्दे पर पाकिस्तान का समर्थन करने के लिए तैयार हैं। हाल ही में भारतीय जनजातीय सहकारी विपणन विकास परिसंघ या tribal cooperative marketing development federation of India यानी ट्राइफेड ने अपना तैंतीसवां स्थापना दिवस मनाया और साथ ही अपने वर्चुअल ऑफिस का उद्घाटन भी किया। इस आभासी कार्यालय में इक्यासी ऑनलाइन वर्क स्टेशन और 100 अन्य converging state agency work station भी शामिल हैं, जो आदिवासियों को मुख्यधारा में लाने की दिशा में देश भर के अपने भागीदारों के साथ मिलकर ट्राइफेड टीम के सदस्यों की मदद करेंगे। इसके साथ ही डैशबोर्ड लिंक के साथ एक employee engagement and work distribution matrix को भी लॉन्च किया गया, ताकि कर्मचारियों में आपसी तालमेल के स्तर का पता लगाकर उनके प्रयासों को अधिक सुगम्य बनाया जा सके। भारत सरकार की आर्थिक मदद से चलने वाली परियोजनाओं की समीक्षा को लेकर भारत और नेपाल के राजदूत काठमांडू में मुलाकात कर सकते हैं। कोरोना महामारी को देखते हुए यह बैठक वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से आयोजित करने की संभावना है। भारत नेपाल के बीच होने वाली यह बैठक भारत नेपाल ओवरसाइट मैकेनिज्म का एक हिस्सा होगी। चालू द्विपक्षीय आर्थिक और विकास परियोजनाओं की समीक्षा के लिए इसे साल 2016 में स्थापित किया गया था। गौरतलब है कि नेपाल में संचालित परियोजनाओं के लिए भारत सरकार ने 800 करोड़ रुपए का आवंटन किया था। इन परियोजनाओं में सड़क निर्माण, 2015 में आए भूकंप के बाद पुनर्निर्माण कार्य, रेलवे लाइन सहित पशुपतिनाथ मंदिर में स्वच्छता सुविधा के निर्माण प्रमुख हैं। ऐसे में भारत और नेपाल के बढ़ते तनाव के बीच में होने वाली यह बैठक काफ़ी अहम साबित हो सकती है।
इजराइल और यूएई के बीच वर्षों से चली आ रही दुश्मनी के बीच 13 अगस्त 2020 को ऐतिहासिक शांति समझौता हुआ। इस ऐतिहासिक शांति समझौते में मध्यस्थता की भूमिका अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने निभाया है। कहा जा रहा है कि नए शांति समझौते के तहत अब दोनों देश एक दूसरे के साथ राजनयिक संबंधों को नई बुनियाद के साथ शुरू करेंगे। अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने ट्वीट कर इस ऐतिहासिक शांति समझौते की घोषणा किया था। प्रत्येक वर्ष 7 अगस्त को राष्ट्रीय हथकरघा दिवस यानी हैंडलूम डे मनाया जाता है, जिसका उद्देश्य हथकरघा उद्योग के महत्व और देश के सामाजिक आर्थिक योगदान में इसके महत्व के बारे में जागरूकता फैलाना और साथ ही हथकरघा उद्योग को बढ़ावा देना है, जिससे बुनकरों की आय को बढ़ाया जा सके। हथकरघा दिवस 7 अगस्त को मनाने के पीछे इसका इतिहास है कि वर्ष 1905 में 7 अगस्त को ही कोलकाता के टाउन हॉल में एक जनसभा में स्वदेशी आंदोलन का औपचारिक शुरुआत किया गया था। पहला राष्ट्रीय हथकरघा दिवस वर्ष 2015 में मनाया गया था। इस बार छठवां राष्ट्रीय हथकरघा दिवस मनाया गया। हाल ही में केंद्रीय स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्री ने वैज्ञानिक तथा औद्योगिक अनुसंधान परिषद यानी सीएसआईआर और भारतीय खाद्य सुरक्षा एवं मानक प्राधिकरण यानी एफएसएसएआई के साथ मिलकर खाद्य एवं पोषण के बारे में सूचना प्रसार के लिए ईट राइट इंडिया मूवमेंट पर हस्ताक्षर किया, जो सुरक्षित, स्वस्थ एवं टिकाऊ भोजन की उपयोगिता पर जोर देता है। सीएसआईआर और एफएसएसएआई के बीच यह समझौता भारत में पौष्टिक भोजन एवं उपभोक्ता सुरक्षा समाधान के क्षेत्र में एक बेहतर भविष्य का निर्माण करेगा। साथ ही यह जलवायु अनुकूल खाद्य उत्पादन प्रणालियों व भूमि और जल संरक्षण पर भी ध्यान केंद्रित करेगा। इस अवसर पर केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री ने कहा कि नई खाद्य प्रणाली में स्वस्थ, पौष्टिक, हरी साग सब्जियों के साथ मौसमी और स्वदेशी खाद्य पदार्थों की मांग में वृद्धि आएगी। हाल ही में वैज्ञानिकों ने 125 वर्ष बाद मुंबई के पास माथेरान हिल स्टेशन में 77 नई प्रजातियों सहित तितलियों की 140 दुर्लभ प्रजातियों की खोज की है। इससे पहले वर्ष अठारह सौ चौरानवे में जे ए बेंथम ने इस क्षेत्र में 78 तितली की प्रजाति की पहचान किया था। बॉम्बे नेचुरल हिस्ट्री सोसाइटी और सोमैया विद्या विहार विश्वविद्यालय के वैज्ञानिकों के शोध पत्र finding the forgotten gems revisiting the butterfly of Matheran after 125 years में माथेरान हिल स्टेशन में दुर्लभ तितलियों के बारे में जानकारी दी गई है। फोर्ब्स पत्रिका ने सबसे अधिक कमाई करने वाले दुनिया के फिल्म अभिनेताओं की सूची हाईएस्ट पेड एक्टर्स ऑफ 2020 जारी किया है। इस सूची में भारतीय फिल्म अभिनेता अक्षय कुमार को भी स्थान मिला है। टॉप टेन स्टार्स की सूची में शामिल होने वाले अक्षय कुमार एकमात्र भारतीय अभिनेता हैं। अक्षय कुमार 48 मिलियन डॉलर यानी तीन करोड़ रुपए की कमाई के साथ इस सूची में छवें स्थान पर हैं। इस सूची में पहले स्थान पर इवेन जॉनसन यानी रॉक हैं, जिनकी कमाई 1402 करोड़ रुपए है। वहीं इस सूची में दूसरे स्थान पर रयान रेनॉल्ड्स हैं, जिनकी सालाना कमाई 534 करोड़ रुपए है। प्रत्येक वर्ष 10 अगस्त को विश्व जैव ईंधन दिवस के रूप में मनाया जाता है। इसका उद्देश्य गैर जीवाश्म ईंधन के बारे में जागरूकता फैलाना है। इसी दिन वर्ष अठारह सौ तिरानवे में डीजल इंजन के आविष्कारक सर रुडोल्फ डीजल ने पहली बार मैकेनिकल इंजन का सफलतापूर्वक परीक्षण किया था। आपको बताते चलें कि भारत में विश्व जैव ईंधन दिवस का आयोजन पेट्रोलियम व प्राकृतिक गैस मंत्रालय द्वारा किया जाता है। महीने की शुरुआत में ही भारत के विदेशी मुद्रा भंडार में 11.9 बिलियन डॉलर की बढ़ोतरी हुई है और इसी के साथ भारत का विदेशी मुद्रा भंडार 534.5 बिलियन डॉलर पर पहुँच गया। आरबीआई के गवर्नर शक्तिकांत दास के अनुसार मौजूदा वित्तीय वर्ष में अब तक विदेशी मुद्रा भंडार में छप्पन दशमलव आठ बिलियन डॉलर की वृद्धि हुई है। ऐसे समय में जब लगातार महामारी के कारण अर्थव्यवस्था में गिरावट आ रही है, तब यह बढ़ा हुआ विदेशी मुद्रा एक राहत की खबर है, क्योंकि यह मुद्रा भारत के एक वर्ष से अधिक के आपात बिल को कवर कर सकता है। विशेषज्ञों की माने तो मुद्रा भंडार में वृद्धि असल रूप में 20 सितंबर 2019 के बाद शुरू हुआ, जब वित्त मंत्री ने निगम कर कटौती की घोषणा किया था। इसके साथ तेल की कीमतों में कटौती भी मुद्रा भंडार बढ़ाने में अहम योगदान निभाया है। आंकड़ों के अनुसार 20 सितंबर 2019 से लेकर 31 जुलाई 2020 के बीच भारत के कुल विदेशी मुद्रा भंडार में 106 बिलियन डॉलर की वृद्धि हुई है। केंद्रीय पर्यावरण मंत्री प्रकाश जावड़ेकर ने मानव हाथी संघर्ष पर राष्ट्रीय पोर्टल सुरक्षा लॉन्च किया, जिसका लक्ष्य वास्तविक समय की जानकारी एकत्र करना और वास्तविक समय के आधार पर संघर्षों का प्रबंधन करना है। इस राष्ट्रीय पोर्टल को विश्व हाथी दिवस के अवसर पर लॉन्च किया गया। हाथी संरक्षण और जंगली बंदी हाथियों के बेहतर संरक्षण के लिए प्रत्येक वर्ष 12 अगस्त को विश्व हाथी दिवस मनाया जाता है। यह पोर्टल डेटा संग्रह, डेटा विजुअलाइजेशन उपकरण और डेटा ट्रांसमिशन पाइपलाइनों को स्थापित करने में मदद करेगा। एशियाई हाथियों को आईयूसीएन के रेड लिस्ट में रखा गया है क्योंकि भारत को छोड़कर अन्य एशियाई देशों में निवास और शिकार के कारण हाथियों ने अपनी आबादी खो दिया है। हाल ही में अखिल भारतीय बैंक कर्मचारी संघ यानी एआईबीईए ने भारतीय रिजर्व बैंक यानी आरबीआई द्वारा कोविड 19 से प्रभावित ऋणों के पुनर्गठन पर विशेषज्ञ समिति के प्रमुख के रूप में केवी कामत की नियुक्ति का विरोध किया है।
केवी कामत के नाम पर सीबीआई में एफआईआर दर्ज है। आपको बताते चलें कि आईसीआईसीआई बैंक के पूर्व सीईओ और गैर कार्यकारी अध्यक्ष केवी कामत भी उस पैनल के सदस्य थे जब आईसीआईसीआई बैंक की पूर्व एमडी और सीईओ चंदा कोचर ने वीडियोकॉन समूह को गलत तरीके से ऋण दिया था, जिस पर फिलहाल सीबीआई द्वारा जांच की जा रही है। भारत ने कोरोना महामारी से जूझ रहे एंटीगुआ और बरमुडा को एक मिलियन अमेरिकी डॉलर की सहायता राशि प्रदान किया है, जिसका उद्देश्य इन देशों में स्वास्थ्य संबंधित बुनियादी ढांचे में सुधार करना है। भारत ने कैरिकॉम के तहत कैरेबियाई समुदाय को एक मिलियन अमेरिकी डॉलर की सहायता राशि प्रदान किया है। कैरेबियाई क्षेत्र 20 विकासशील देशों का एक समूह है। कैरिकॉम का गठन वर्ष 1973 में किया गया था। वर्ष 2019 में न्यूयॉर्क में पहला भारत कैरिकॉम शिखर सम्मेलन आयोजित किया गया। इस बैठक में जलवायु परिवर्तन और कैरिकॉम ग्रुपिंग में भारत की भागीदारी पर ध्यान केंद्रित किया गया था। मॉरिशस ने हिंद महासागर में देश के दक्षिण पूर्वी तट पर फंसे जापान के स्वामित्व वाले एक जहाज से तेल रिसाव होने के कारण पर्यावरणीय आपातकाल की घोषणा कर दिया है। एमवी वाक्सीवो नामक यह तेल टैंकर 25 जुलाई से ही फंसा हुआ है। तेल रिसाव का कारण जहाज के निचले हिस्से में दरार आना है। जहाज में दरार आने की वजह से जहाज धीरे धीरे डूब रहा है। इसको देखते हुए मॉरिशस के प्रधानमंत्री प्रविंद जगन्नाथ ने विश्व समुदाय से सहायता की अपील की है। पर्यावरण संरक्षण के लिए काम करने वाली संस्था ग्रीन पीस का कहना है कि जहाज डूबने और तेल रिसाव से मॉरिशस में अब तक का सबसे गंभीर पर्यावरण संकट पैदा हो सकता है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 10 अगस्त को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से चेन्नई और पोर्ट ब्लेयर को जोड़ने वाली सबमरीन ऑप्टिकल फाइबर केबल का उद्घाटन किया। यह submarine optical fibre cable Port Blair को स्वराज द्वीप, Little Andaman, Car Nicobar, Kamorta, Great Nicobar, Long Island और रंगत से जोड़ेगा। इस नेटवर्क के माध्यम से देश के अन्य हिस्सों की तरह अंडमान एवं निकोबार द्वीप समूह को भी तेज एवं विश्वसनीय मोबाइल और लैंडलाइन टेलीकॉम सेवाएं मिल सकेगी। आपको बताते चलें कि इस परियोजना की आधारशिला खुद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 30 दिसंबर 2020 को रखा था। 12 अगस्त को अंतर्राष्ट्रीय युवा दिवस के रूप में मनाया जाता है, जिसका उद्देश्य युवाओं से संबंधित सांस्कृतिक एवं वैधानिक मुद्दों की ओर ध्यान केंद्रित करना है। अंतर्राष्ट्रीय युवा दिवस की शुरुआत संयुक्त राष्ट्र महासभा द्वारा वर्ष 1999 में किया गया था। इसे पहली बार 12 अगस्त 2000 को मनाया गया था। इसके लिए 8 से 12 अगस्त उन्नीस को पुर्तगाल के लिस्बन में आयोजित World Conference of Ministers Responsible for Youth द्वारा सिफारिश किया गया था। वर्ष 2011 की जनसंख्या के अनुसार भारत में तीन छः छः मिलियन युवा हैं जिनकी उम्र 10 से 24 वर्ष है। हाल ही में केंद्रीय पर्यटन मंत्री द्वारा स्वदेश दर्शन योजना के तहत थेंजोल गोल्फ रिसोर्ट प्रोजेक्ट का उद्घाटन किया गया। इस विश्व स्तरीय परियोजना को मिजोरम में निर्मित किया जा रहा है। इस परियोजना को पूर्वोत्तर क्षेत्र के लिए integrated development of new ecosystem के तहत बानवे दशमलव दो पाँच करोड़ रुपए की स्वीकृत राशि के साथ शुरू किया जा रहा है। इसमें से चौंसठ दशमलव चार आठ करोड़ रुपए गोल्फ कोर्स और थेंजोल के विभिन्न घटकों के लिए आवंटित किया गया है। इस गोल्फ कोर्स को कनाडा की सबसे बड़ी golf course architecture company Graham Cooke and Associates द्वारा डिजाइन किया गया है। यह गोल्फ कोर्स 105 एकड़ में होगा, जिसमें 75 एकड़ का खेल क्षेत्र शामिल है। हाल ही में इंडोनेशिया के सुमात्रा द्वीप पर माउंट सिनबंग ज्वालामुखी में पुनः उद्गार हुआ। लगभग 400 वर्षों की निष्क्रियता के बाद यह ज्वालामुखी वर्ष 2010 में पुनः सक्रिय हुआ था। वर्ष 2010 के बाद वर्ष 2014 और 2016 में भी इस ज्वालामुखी में उद्गार हो चुका है। आपको बता दें कि माउंट सिनबंग इंडोनेशिया में 120 से अधिक सक्रिय ज्वालामुखियों में से एक है। इंडोनेशिया के रिंग ऑफ फायर या परिप्रशांत महासागरीय मेखला में अवस्थित होने के कारण यहाँ कई सक्रिय ज्वालामुखी पाए जाते हैं और यह क्षेत्र भूकंप प्रणव क्षेत्र के अंतर्गत आता है। इस क्षेत्र में विश्व के लगभग 75 फीसदी ज्वालामुखी पाए जाते हैं और कुल भूकंपीय घटनाओं में 90 फीसदी भूकंप इसी क्षेत्र में आते हैं। फिलहाल 8 पीएम के इस साप्ताहिक करंट अफेयर्स में बस इतना ही। हमारा ये वीडियो आपको कैसा लगा हमको ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक करिए, दोस्तों के साथ शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और अपनी तैयारी को एक नई दिशा देने के लिए जुड़े रहिए TARGET with Alok online institute से। मुझे दीजिए इजाज़त, नमस्कार।